नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Malviya Academy के इस ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म पे। आज हम लोग बात करने वाले हैं doctor B R Ambedkar university के रजिस्ट्रेशन प्रोसेस के बारे में। इसका रजिस्ट्रेशन प्रोसेस शुरू हो चुका है। अभी इसमें आपको सिर्फ एक बेसिक सा रजिस्ट्रेशन करना है और कुछ नहीं इसमें, और अपनी एक प्रोफाइल है जिसको आपको अपडेट करनी है, जिसमें आपकी बेसिकली अपनी डिटेल्स होंगी, कुछ डॉक्यूमेंट अपलोड करने से रिलेटेड चीजें होंगी। तो वो पूरा क्या प्रोसेस है स्टेप बाय स्टेप मैं आपको बताऊंगा। जो इसमें प्रोग्राम का सिलेक्शन है वो सीयूईटी के रिजल्ट के आने के बाद शुरू होगा, तो उन सब चीजों के बारे में बातचीत करूंगा। उसके अलावा मैं इसके थोड़ा सा एक बेसिक ओवरव्यू भी दे दूंगा। बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स होंगे जिनको नहीं पता होगा कि B.R. Ambedkar University में कौन-कौन से कोर्सेज हैं, किस तरीके से यहां पर सीट्स का डिस्ट्रीब्यूशन है, कई सारी ऐसी बातें हैं जो कि यहां पर आपको समझनी है। सबसे पहले मैं कुछ बेसिक बातें इस यूनिवर्सिटी के बारे में आपको मैं बता देता हूं, कैसे किस वेबसाइट के थ्रू आप जाओगे, क्या इसके आ, कुछ बेसिक ओवरव्यू, बेसिक स्ट्रक्चर आप समझ जाओ। सबसे पहली चीज, B.R. Ambedkar University जो है वो दिल्ली में है और ये एक स्टेट यूनिवर्सिटी है, सेंट्रल यूनिवर्सिटी नहीं है ये, ठीक। पहली बात, इसकी जो वेबसाइट है वो A U D dot A C dot in है। जब आप इस वेबसाइट पे आओगे तो यहां पर आप देखोगे तो एडमिशंस लिखा होगा। इस एडमिशन पे आप क्लिक करोगे तो आप यहां पे एडमिशन वाले पेज पे आ जाओगे। अब यहां पर आपको तो यूजी एडमिशन से मतलब है, तो यूजी वाला एडमिशन यहां पर ओपन भी हुआ है। अब यहां पर ऑनलाइन एडमिशन फॉर्म में जाएंगे तो आप रजिस्ट्रेशन करवा पाएंगे। उससे पहले मैं कुछ बातें आपको बताऊंगा, जो इंस्ट्रक्शन से रिलेटेड चीजें वो तो मैं ही आपको बता दूंगा। एडमिशन ब्राउचर में सब कुछ सारी चीजें यहां पर मेंशन है। अब यहां पर देखिए, सबसे पहले सबसे पहले मैं आपको यहां पर सजेस्ट करूंगा कि आप पहले यह समझ जाओ कि कौन-कौन से ऐसे कोर्सेज हैं जो कि यहां पर अवेलेबल हैं और उनके लिए क्या क्राइटेरिया है, मतलब किस किस सब्जेक्ट के वो मार्क्स जोड़ने वाले हैं। पहले इस चीज को आप यहां पे समझ जाएं। देखिए, अगर मैं मोटे तौर पे बोलूंगा तो यहां पर आपके दो प्रकार के कोर्सेज हैं, एक बीए और एक बीबीए के कोर्सेज हैं। यहां पर बीबीए के यहां पे दो प्रकार के कोर्सेज हैं और जिसमें वो यहां पर इंग्लिश और जनरल टेस्ट के मार्क्स को यहां पर जोड़ने वाला होगा। और यहां पर इन्होंने ट्वेल्थ में परसेंटेज की भी क्राइटेरिया रखी है, वो ऐसी है कि 50% क्राइटेरिया है बेसिकली वो जनरल कैंडिडेट्स, ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट्स के लिए, और एससी एसटी और दिल्ली वाले जो कैंडिडेट्स होंगे ओबीसी, उनके लिए 5% का रिलैक्सेशन है। अब यहां से एक बात बहुत इंपॉर्टेंट है जिसको मैं आप, अभी आपको समझाऊंगा भी, कि चूंकि स्टेट यूनिवर्सिटी जो होती है वो अपने स्टेट के कैंडिडेट्स को बेनिफिट देती है, तो क्या बेनिफिट्स मिलेंगे यहां पर जो दिल्ली के होंगे और जो दिल्ली के बाहर के होंगे उनको क्या नुकसान होगा, वो अभी मैं आपको समझाता हूं। उससे पहले यहां पर कुछ कोर्सेज के बारे में समझ लीजिए। अब यहां पर आप बीए के जो भी कोर्सेज में जाओगे वहां पर एक लैंग्वेज और तीन डोमेन का ये मार्क्स यहां पर जोड़ने वाले होंगे। और ट्वेल्थ में वही है 50% होना चाहिए जनरल ईडब्ल्यूएस इन सब के लिए, और एससी एसटी और दिल्ली के ओबीसी कैंडिडेट्स के लिए जो होगा वो यहां पर पाँच परसेंट का रिलैक्सेशन होगा। दिल्ली के बाहर वाले जो ओबीसी कैंडिडेट्स होते हैं वो यहां पर जनरल ट्रीट किए जाएंगे। अभी उस बात को मैं यहां पर आपको समझा दूंगा। तो यहां पर आप देख सकते हो बीए के कई सारे ऐसे कोर्सेज हैं यहां पर, और सब में वही चलता है, कुछ कुछ में सिर्फ जनरल टेस्ट है, वो बहुत क्लियर यहां पे लिखा है, वो आप पढ़ सकते हो। ठीक है, अब जैसे यहां पर देखो आप इंग्लिश प्लस तीन डोमेन है, यहां पर हिंदी प्लस तीन डोमेन है, यहां पर कोई भी लैंग्वेज हो और तीन डोमेन है यहां पर। ठीक है, यहां पर इंग्लिश प्लस तीन डोमेन है, बैचलर ऑफ आर्ट्स मतलब बीए ऑनर्स इंग्लिश के लिए, बीए ऑनर्स हिस्ट्री के लिए एक लैंग्वेज प्लस तीन डोमेन है, बीए ऑनर्स मैथमेटिक्स के लिए मैथमेटिक्स और आ, तीन डोमेन, ये इन्होंने मांग रहे हैं। ठीक है, ये चीज यहां पे कह रहे हैं। और इसके बाद अगर हम लोग यहां पर चलें, bachelor of arts honours political science मतलब बी ऑनर्स पॉलिटिकल साइंस के लिए तो एक लैंग्वेज और तीन डोमेन यहां पर भी आपका मांग रहे हैं। तो इस तरीके से आप यहां पे देख सकते हो किस किस कोर्सेज के लिए यहां पर क्या क्या इनके लिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है। तो कम से कम आपको एक जनरल जानकारी हो जाएगी कि हाँ, आखिर कौन कौन से ऐसे कोर्सेज है जो हमारे लिए अवेलेबल है। तो बीए और बीबीए और यहां पर आपके बीवॉक के कोर्सेज यहां पर अवेलेबल हैं। बैचलर ऑफ वोकेशंस के भी यहां पर चार यहां पर कोर्सेज अवेलेबल हैं। टोटल आपके इतने ही प्रोग्राम्स यहां पर अवेलेबल हैं। इन प्रोग्राम का सिलेक्शन भी आपको करने को मिलेगा, लेकिन वो सीयूईटी के रिजल्ट के आने के बाद आप करोगे। ठीक बात ये तो ये था एक इनके कौन कौन से कोर्सेज अवेलेबल हैं। अब थोड़ा सा मैं यहां पर आपको सीट का डिस्ट्रीब्यूशन समझा देता हूं, ध्यान से सुनिएगा कुछ चीजों को बहुत ध्यान से। सबसे पहली बात यहां पर यह समझिएगा, एक बात बहुत जरूरी है ये कि देखिए यहां पर इन्होंने क्या किया कि पचासी परसेंट सीट्स जो होती हैं वो यहां पर दिल्ली के कैंडिडेट्स के लिए रिजर्व है। अब दिल्ली का कैंडिडेट कौन माना जाएगा? दिल्ली के कैंडिडेट्स वो माने जाएंगे जिनका क्लास ट्वेल्थ जो है वो यहां से दिल्ली के किसी स्कूल या इंस्टीट्यूट से हुआ है। अगर आपका ट्वेल्थ दिल्ली से हुआ है तो आप इनके पचासी परसेंट सीट्स के लिए आप इनके फाइट करोगे। आप पंद्रह परसेंट सीट्स जो है यहां पर जो है वो यहां पर रिजर्व की जाती हैं वो अदर स्टेट्स के लिए। ठीक है, या इसको हम ऐसे लिख सकते हैं कि पंद्रह परसेंट सीट जो है वो आउटसाइड दिल्ली वालों के लिए होती है। ठीक, अब एक बात समझिएगा, इस पचासी परसेंट में सत्ताईस परसेंट ओबीसी, दस परसेंट ईडब्ल्यूएस और पंद्रह परसेंट एससी कैटेगरी और साढ़े सात परसेंट जो होगा वो एसटी कैटेगरी के लिए रिजर्व होगा। बाकी पीडब्ल्यूडी और उनका सबका भी कोटा यहां पर लगेगा। ये जो पंद्रह परसेंट है, इस पंद्रह परसेंट में दस परसेंट ईडब्ल्यूएस वालों को मिल जाएगा, मतलब दस परसेंट सीट रिजर्व होंगी ईडब्ल्यूएस वालों के लिए, पंद्रह परसेंट एससी वालों के लिए और साढ़े सात परसेंट जो है वो एसटी वालों के लिए।
ये जो 15 परसेंट है इसमें आपके ओबीसी वाले कैंडिडेट्स नहीं आएंगे। मतलब अगर आप ओबीसी कैंडिडेट दिल्ली से बाहर वाले हो तो आप जनरल ट्रीट किए जाएंगे। ये बात मेरे हिसाब से आप समझ चुके होंगे। तो 85 परसेंट सीट जो होंगी वो सिर्फ दिल्ली वाले बच्चों के लिए होंगी, 15 परसेंट दिल्ली से बाहर वालों के लिए होंगी। दिल्ली के बाहर किनको माना जाएगा? जिनका क्लास ट्वेल्थ जो है वो दिल्ली के बाहर हुआ है। इस तरीके से ये क्लास ट्वेल्थ आपने कहां से किया है उस बेसिस पे आपको दिल्ली या दिल्ली के बाहर का ये ट्रीट करते हैं। एक बात यहां पर और समझिएगा, यहां पर आपको जो अपना सर्टिफिकेट देना होगा, कास्ट सर्टिफिकेट देना होगा, जैसे आप ओबीसी के लिए क्लेम करते हो, दिल्ली के आप हैं और आप ओबीसी के लिए क्लेम करते हैं, तो आपको दिल्ली गवर्नमेंट के द्वारा सर्टिफिकेट इशू होना चाहिए ओबीसी का, तभी ये मानेंगे। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया मतलब वो सेंट्रल वाला सर्टिफिकेट नहीं चलेगा, स्टेट वाला ही सर्टिफिकेट आपको यहां पर देना पड़ेगा। इस बात को समझ लीजिएगा, स्टेट वाला ही सर्टिफिकेट यहां पर वैलिड होगा। आपके पास नहीं है तो आप अंडरटेकिंग दे सकते हैं, जो कि इन्होंने अपने ब्राउचर में दिया है, लेकिन आपको देना तो स्टेट सर्टिफिकेट है। आप यहां पर जो है वो सेंट्रल का सर्टिफिकेट नहीं लगा सकते या किसी और अदर स्टेट के सर्टिफिकेट को आप लगा के ओबीसी के लिए क्लेम नहीं कर सकते हैं। ठीक बात, ये सब चीजें यहां पर आपके। और बाकी अगर आप दिल्ली से बाहर के हो और ओबीसी कैंडिडेट हैं तो आप जनरल ट्रीट किए जाएंगे यहां के लिए। ठीक, एससी और एसटी वालों को उनका अपने कैटेगरी का जो है वो बेनिफिट यहां पर मिलेगा। लेकिन वही है, अगर आप दिल्ली से बाहर के हो तो सिर्फ इनकी 15 परसेंट सीट्स के लिए ही आप फाइट कर रहे होगे, पचासी परसेंट सीट्स आपके लिए है ही नहीं। ठीक, चलिए ये हो गई एक ओवरऑल यहां पर सीट्स की बात। अगर आप यहां पे सीट का डिस्ट्रीब्यूशन देखना चाहोगे तो आपके इस एडमिशन ब्राउचर में यहां पर आराम से आपको सीट्स के मिल जाएंगे, यहां पर फीस का भी आपको स्ट्रक्चर मिल जाएगा। एक अलग से वीडियो में मैं इन सब चीजों को आपको समझा दूंगा और इसमें आपको नीड नहीं। यहां पर हम लोग जो है वो पहले देख लेते हैं रजिस्ट्रेशन प्रोसेस कैसे करेंगे। देखिए रजिस्ट्रेशन प्रोसेस के लिए यहां पर समझिए, सबसे पहली चीज आप इस वेबसाइट पे यहां पर आ जाएंगे, ठीक, जहां मैंने आपको बताया ना, मैं इसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, तो आप डायरेक्टली यहां पे पहुंच जाएंगे। करना कुछ नहीं है, A U D dot A C dot in पे आइएगा, वहां पे एडमिशंस में चले जाइएगा। अब यहां पे करना क्या है आपको, यहां पर, यहां पर ऑनलाइन एडमिशन फॉर्म पे क्लिक कर दीजिएगा। ऑनलाइन एडमिशन फॉर्म पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ ऐसा पेज आएगा। इस पेज पे आने के बाद आप यहां पर आप न्यू रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करेंगे, क्योंकि आप इसकी वेबसाइट पे पहली बार रजिस्ट्रेशन करने जा रहे हैं। फिर यहां पर आप अपना सीयूईटी के एप्लीकेशन नंबर और डेट ऑफ बर्थ को यहां पे डाल के फिर यहां पे ये कैप्चा डालेंगे, देन यहां पे रजिस्टर पे क्लिक करेंगे। तब आपका जो आपने सीयूईटी के एप्लीकेशन फॉर्म में जो आपने ईमेल आईडी दिया होगा उस पर एक ओटीपी जाएगा, उस ओटीपी को डालना है और आपको पासवर्ड बनाना है, ताकि आप सीयूईटी के एप्लीकेशन नंबर और उसी पासवर्ड से लॉगिन करोगे जब आप एक बार रजिस्ट्रेशन प्रोसेस कंप्लीट कर लेंगे। ठीक है, तो लॉगिन में आपको सीयूईटी का एप्लीकेशन नंबर और पासवर्ड से करना है, यही पासवर्ड आप यहाँ पे क्रिएट कर रहे होगे। अब आइए यहाँ पर, तो सबसे पहला इंटरफेस आपके सामने ये आएगा जिसमें आप अपना application number, date of birth डालोगे, उसका रजिस्टर पे जैसे ही क्लिक करेंगे आपके सामने ये ओपन होके आएगा, जिसमें ये बताएगा कि आपके जो रजिस्टर्ड ईमेल आईडी है उस पर एक ओटीपी भेजी गई है। वो ओटीपी आप यहां पर डालोगे, ओटीपी डालने के बाद आप यहां पे अपना पासवर्ड सेट करोगे। अब वो पासवर्ड आप कैसा भी, जैसे कि मान लीजिए कि आप ऐसे पासवर्ड सेट कर लो यहाँ पे Vaibhav at the rate one two three, ठीक है। तो इसमें special character, number, capital letter, small letter सब इंक्लूडेड रहेगा। अब उसी तरीके से यहाँ पे फिर से पासवर्ड डाल दीजिएगा, कैप्चा डाल देंगे यहाँ पर, फिर सबमिट ओटीपी पे क्लिक कर देंगे। सबमिट ओटीपी पे क्लिक करते ही आपका पासवर्ड यहाँ पे बन जाएगा। तो आपका सीयूईटी का एप्लीकेशन नंबर और इस पासवर्ड की मदद से आप आराम से यहाँ पर अपने इस पेज पे आ जाएंगे जहां पर आपका रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस कंप्लीट किया जाएगा। अब यहां पर देखो टोटल करना क्या, तीन स्टेप में यहां पर चीजें हैं आपके पास। पहले स्टेप में आपको अपनी प्रोफाइल अपडेट करनी है, दूसरे स्टेप में यहां पर आपको प्रोग्राम का सिलेक्शन करना है और तीसरे में पेमेंट करना है। लेकिन एक बात समझिएगा, अभी प्रोग्राम का सिलेक्शन और पेमेंट ये नहीं ओपन हुआ है, अभी सिर्फ आपको अपनी प्रोफाइल अपडेट करनी है और कोई काम नहीं करना है, ठीक, और कुछ नहीं करना है। तो आप अपने इस प्रोफाइल वाले पे क्लिक करिए या इस अपडेट के बटन पे क्लिक कर दीजिए, दोनों चीजें आपके लिए एक ही होंगी। यहां पर तीन स्टेप में टोटल है, लेकिन अभी जो है वो ये और ये वाला स्टेप अभी ओपन ही नहीं हुआ है, सिर्फ ये वाला स्टेप ओपन हुआ है। और नहीं तो आप चाहो तो यहां पे पढ़ भी सकते हो, यहां पे बहुत क्लियरली ये चीज मेंशन भी है। मैं एक मिनट रुकिए, इसको पीछे करेंगे तो यहां पर ये चीज बताया गया है। ये देखिए यहां पे कह दिया है प्रोग्राम सिलेक्शन जो है वो सीयूईटी के रिजल्ट के डिक्लेयर होने के बाद यहां पर अवेलेबल होगा। अब आपको अपने प्रोफाइल अपडेट करने में कुछ खास नहीं करना है, यहां पर आप यहां पर तीन काम करना है, पर्सनल डिटेल्स को बताना है, फिर यहां पर कुछ अदर डिटेल्स पूछी जाएंगी लैंग्वेज से रिलेटेड आपके है, और फिर यहां पर आपका कुछ डॉक्यूमेंट्स आपको अपलोड करने होंगे। जो भी आप, जैसे आप किसी कैटेगरी के लिए अगर आप डॉक्यूमेंट में बेसिकली फोटो और सिग्नेचर तो ये आपके सीयूईटी का एप्लीकेशन फॉर्म से ही ले लेंगे, वो आपको अपलोड नहीं करना है। आपको बेसिकली यहां पर अपनी आईडी प्रूफ, जो भी आप आईडी प्रूफ यहां पर दोगे वो आईडी प्रूफ अपलोड करनी होगी। सीयूईटी का एडमिट कार्ड आपको अपलोड करना होगा, ये दो तो सबके लिए हैं। उसके बाद आप जिस कैटेगरी के लिए क्लेम करोगे उस कैटेगरी का सर्टिफिकेट आपको यहां पर प्रोड्यूस करना होगा। ठीक बात। अब यहां पर देखो पर्सनल डिटेल्स में क्या-क्या देनी है, आपको अपना नाम देना है यहां पर, आपको यहां पर जेंडर ये सब तो अपने आप ले लेगा, जेंडर, नाम और ये सब आपकी डेट ऑफ बर्थ और खुद से ले लेगा। आपकी कैटेगरी आप चाहो तो यहां पे चेंज कर सकते हो, मतलब आपने जो सीयूईटी का एप्लीकेशन फॉर्म में डाला होगा वो तो यहाँ पर दिखाएगा, लेकिन आप चाहो तो उसको चेंज कर सकते हो, कोई दिक्कत यहाँ पर नहीं है। आप कोई कैटेगरी अगर आप चूज करोगे तो उसका सर्टिफिकेट नंबर, इशू डेट, ये सब आपको यहाँ पर बतानी पड़ेंगी। अब उसके बाद यहाँ पर आपका रजिस्टर्ड ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर सीयूटी का एप्लीकेशन फॉर्म से ले लेगा, बाकी अल्टरनेट आप यहाँ पे दे सकते हो। बाकी यहाँ पे blood group, citizen of India है या नहीं है, रिलीजन, आईडी प्रूफ में आप जो आईडी प्रूफ सेलेक्ट करोगे उसका यहाँ पे नंबर देना होगा, और ये आईडी प्रूफ आपको अपलोड भी करनी है, चाहे वो फोटो के फॉर्म में चाहे वो पीडीएफ के फॉर्म में अपलोड करना होगा, अभी आगे मैं बताऊंगा। फिर यहां पर आपके फैमिली डिटेल्स, आपके मम्मी और पापा से रिलेटेड यहां पर डिटेल्स पूछे जाएंगे, उनका नाम, उनकी आ, क्या किस मतलब आ, उनका क्वालिफिकेशन क्या है, उन ऑक्यूपेशन क्या है, ये सब चीजें डिटेल्स है बेसिकली, इसमें आप भर लोगे, कुछ नहीं करना है। इसके बाद यहां पर देखो फिर कह रहा है कि आप क्या अंबेडकर यूनिवर्सिटी में जो है वो किसी स्कूल या डिपार्टमेंट में क्या आप इनरोल्ड हैं, हैं तो यस करिएगा, नहीं है तो नो करिएगा। फिर यहां पर कुछ कोटा के बारे में पूछा गया है कि आप कश्मीरी माइग्रेंट या पीडब्ल्यूडी कोटा या आप एक्स सर्विसमैन, मतलब ये सब यस या नो आप अपना हिसाब से कर लेंगे, कौन किस कैटेगरी के लिए यहां पर एप्लीकेबल होगा, और आप जिस भी कैटेगरी के लिए यस करेंगे उसका सर्टिफिकेट देना होगा। फिर यहां पर आपको अपना एड्रेस दे देना है, करस्पॉन्डेंस आप जहां पे रह रहे हो, परमानेंट जहां पर आपका परमानेंट घर है, और दोनों आप चाहो तो सेम दो, कोई दिक्कत नहीं, अपना परमानेंट वाला ही भर देना दोनों जगह। अदर डिटेल्स यहां पर देखो, अब अदर डिटेल्स में यहां पर क्या है, देखो यहां पे कह रहा है कोई आपको आ, मतलब मेडिकल अटेंशन की जरूरत है, मतलब आपको ऐसा होगा कि आपको रेगुलर ट्रीटमेंट की आवश्यकता होती है, तो उसमें जैसा होगा यस नो कर देना। इसको आप छोड़ दीजिएगा। यहां पर एनसीसी एनएसएस अगर है तो यस नो करिएगा, और नहीं है तो फिर छोड़ दीजिए। फिर यहां पर वो पूछेगा आपसे कि लैंग्वेज से रिलेटेड, कि आप इंग्लिश लैंग्वेज में रीडिंग, राइटिंग और स्पीकिंग, लिखना, बोलना और पढ़ना, क्या तीनों जानते नहीं जानते, जो जो जानते हैं उस पर टिक कर देंगे, जो नहीं करते नहीं करिएगा। जैसे आप बोल नहीं पाते हैं तो आप रीडिंग और राइटिंग पे कर दीजिएगा, अगर आप लिख नहीं पाते हैं तो सिर्फ रीडिंग पे कर दीजिए, जैसा आपको आता वैसा करिए। सेम चीज हिंदी के साथ, और अगर अदर कोई लैंग्वेज है, जैसे आप पता चला आप बंगाली जानते हैं, आप उर्दू जानते हैं, तो वो लिख दीजिएगा रीडिंग, राइटिंग और स्पीकिंग आप क्या जानते हो उसमें। फिर इसके बाद आपके सामने एक बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट स्टेप आएगा, वो होगा आपको अपलोड से रिलेटेड। इसमें आपको बेसिकली फोटो और सिग्नेचर तो आपके सीयूटी का एप्लीकेशन फॉर्म से खुद से ले लेगा, जिसको आप चाहोगे तो यहाँ पर चेंज का भी ऑप्शन आता है, आप डिलीट करके फिर से अपलोड भी कर सकते हो। लेकिन यहाँ पर दो चीजें, एक तो आईडी प्रूफ जो आपने दिया होगा, जो भी आधार कार्ड, पैन कार्ड जो भी दिया है, वो आपको आईडी प्रूफ अपलोड करना होगा, और एडमिट कार्ड, सीयूटी का एडमिट कार्ड। और ये जो आपका एडमिट कार्ड है या आईडी प्रूफ है, ये आप जेपीजी, जेपीईजी और पीडीएफ, मतलब फोटो या पीडीएफ के फॉर्म में, दोनों फॉर्म में आप यहाँ पे अपलोड कर सकते हो। बस 10 से 500 केबी के बीच में होना चाहिए, 10 से 500 केबी के बीच में होना चाहिए, ये दो चीजें। इसके अलावा आप जिस भी कास्ट के लिए अप्लाई करोगे, अब आप मान लीजिए कि आप ईडब्ल्यूएस, ओबीसी जिसके लिए भी आप कर रहे हैं, उसके रिगार्डिंग उसका सर्टिफिकेट भी यहाँ पर आपको प्रोड्यूस करना होगा। पहली चीज ये कि आप रिजर्वेशन और इस, इसी इसी तरीके से किसी भी कोटा के लिए अगर आप यहाँ पर क्लेम करते हैं तो उसका सर्टिफिकेट आपको यहाँ पर प्रोड्यूस करना होगा और उसको यहाँ पर आपको अपलोड करना होगा, जिसके रिगार्डिंग मैंने शुरुआत में ही आपसे यहाँ पर बातचीत कर भी लिया है। ठीक है, तो ये सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट स्टेप है। ये जैसे ही करेंगे तो आपके सामने फिर ऐसा आएगा, कहेगा कि अगर आप आ, इस, ये बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप है तो इसको एक बार ध्यान से चेक कर लीजिएगा, फिर इसको कंफर्म एंड लॉक करेंगे आप यहाँ पे। ठीक है, और उसके बाद यहाँ पर आपके दे देगा कि आपने अपनी प्रोफाइल जो है वो अपडेट कर ली है, उसको आपने पूरी तरीके से देख लिया। एक बेसिक स्टेप, पहला स्टेप आपने कंप्लीट कर लिया। दूसरा स्टेप इनका प्रो, प्रोग्राम सिलेक्शन का होता है और प्रोग्राम सिलेक्शन जो है अभी अवेलेबल नहीं होगा, ये जब सीयूईटी का रिजल्ट आ जाएगा उसके बाद ये अवेलेबल होगा। प्रोग्राम का सिलेक्शन और पेमेंट फिर आपको यहाँ पे करना होगा। साढ़े चार सौ रुपए की फीस जो है वो लगेगी जनरल, ओबीसी इन सब कैंडिडेट्स के लिए, और एससी एसटी कैंडिडेट्स के लिए कुछ डिस्काउंट है, मे बी शायद एक सौ पचहत्तर रुपए या दो सौ पचहत्तर रुपए के आसपास की यहाँ पर फीस पड़ेगी एससी एसटी वाले कैंडिडेट्स के लिए। तो ये था ओवरऑल यहाँ पर आपका registration process B R Ambedkar university Delhi के लिए। और ये एक स्टेट यूनिवर्सिटी, को मैंने पहले ही बता दिया, पचासी परसेंट सीट्स जो होंगी वो दिल्ली के बच्चों के लिए रिजर्व होती हैं, पंद्रह परसेंट अदर स्टेट्स के बच्चे उस सीट्स को यूज कर सकते हैं। ठीक है, तो ओवरऑल इनका रजिस्ट्रेशन प्रोसेस कुछ ऐसा ही है और इसका जो लिंक जो है वो मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगा, वहां से आप लिंक के थ्रू वहां पर आप देख सकते हैं, मतलब आप रजिस्ट्रेशन यहाँ पे करवा सकते हैं। बीए, बीबीए और बीवॉक तीन कोर्सेज यहाँ पर आपके लिए अवेलेबल हैं। ठीक है, तो मेरे हिसाब से ये सारे प्रोसेस को आप समझ गए होंगे और अभी सिर्फ रजिस्ट्रेशन में बेसिकली आप यहाँ पे प्रोफाइल अपडेट करना है आपको बस, बाकी यहाँ पर प्रोग्राम का सिलेक्शन, पेमेंट, ये दो चीजें जो होंगी वो आपकी कब होंगी, जब आप यहाँ पर अपने प्रोसेस को आ, मतलब जब सीयूईटी का रिजल्ट आ जाएगा तब वो होगा। ठीक है, चलिए आज के वीडियो में बस इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद।